Bulandshahr की एक युवती के साथ दरिंदगी की रिपोर्ट थाने में तभी लिखी गई जब उसने सीएम योगी से ट्वीट करके मदद की अपील की। लड़की ने वीडियो में अपने साथ हुई दरिंदगी और पुलिस के कारनामे का खुलासा करते हुए कई गंभीर आरोप लगाए थे। ये रिपोर्ट देखिए।
लव जिहाद वाली मोहब्बत, 2 लाख की प्यार वाली साजिश, हर शहर में धर्म बदलता प्यार, साजिश के अब तक कितने शिकार। Bulandshahr की इस युवती के साथ दरिंदगी की रिपोर्ट थाने में तभी लिखी गई जब उसने सीएम योगी को ट्वीट कर मदद की अपील की। लड़की ने वीडियो में अपने साथ हुई दरिंदगी और पुलिस के कारनामे का खुलासा करते हुए कई गंभीर आरोप लगाए थे।
योगी जी, मैं एक हिंदू लड़की हूँ। एक मुस्लिम लड़के ने नाम बदलकर मेरे साथ संबंध बनाए और मेरी वीडियो बना ली और उन्हीं के चलते वो मुझे ब्लैकमेल करने लगा और लगातार मेरे साथ संबंध बनाने लगा। इसके चलते मैं कुछ माह की प्रेग्नेंट हूँ। जब मैंने उसको बताया कि मैं प्रेग्नेंट हूँ तो उसने मेरे साथ में बदतमीज़ी की, मुझे मारा और मेरे पेट में लात मारी। जब मैंने उसकी रिपोर्ट दर्ज कराई, दर्ज कराने के लिए खुर्जा थाना गई तो वहाँ पर मुझे किसी ने नहीं सुनी और मुझे बोल दिया कि घर पे जाओ और अपना फैसला अपने आप करो।
वीडियो सामने आने के बाद पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया। आनन फानन रिपोर्ट दर्ज की गई, लेकिन अभी खुलासों का सिलसिला बाकी था। आरोप है कि लव जिहाद करने के लिए जुनैद नाम के शख्स को 2 लाख रुपए मिलने थे।
और जुनैद मेरे से बोलता है कि ये हमारा मिशन चल रहा है कि किसी हिंदू लड़की को अपने जाल में फंसाओ और उसके साथ में संबंध बनाओ तो 2 लाख रुपए हम उसको देते हैं, इसीलिए मैंने तेरे साथ में ये संबंध बनाए। योगी जी से मेरी अपील है कि मुझे इंसाफ दिलाएं और मेरी रिपोर्ट दर्ज कराएं।
लव जिहाद के मिशन का सच क्या है, यह पुलिस की जांच का विषय है, लेकिन मामले में कई ट्विस्ट हैं। जुलाई 2020 में आरोपी जुनैद के खिलाफ युवती ने छेड़छाड़ का केस दर्ज कराया था। उस समय पुलिस ने कार्रवाई करते हुए आरोपी को जेल भेजा था और चार्जशीट दाखिल की थी।
जुलाई 2020 में जुनैद नाम के एक व्यक्ति के विरुद्ध थाना खुर्जा नगर में एक महिला द्वारा शिकायत की गई कि उसने जुनैद नाम के व्यक्ति ने उसके साथ छेड़छाड़ किया, जिसके संबंध में थाने पर 354 और SC/ST का मुकदमा पंजीकृत किया गया। अभियुक्त जुनैद को जेल भेजा गया और उसके विरुद्ध चार्जशीट लगी।
आरोप है कि जेल से छूटने के बाद जुनैद ने गहरा जाल बुना, लव जिहाद के मिशन पर लगा, लगातार उसी युवती का पीछा किया जिसने उसे जेल भिजवा दिया, सलाखों के पीछे बंद करा दिया था। जुनैद ने महिला को झांसे में लिया, उससे शारीरिक संबंध बनाए, वीडियो बनाकर ब्लैकमेल किया और प्रेग्नेंट होने पर कहा कि हमारा मिशन था।
जुलाई 2020 में जुनैद नाम के एक व्यक्ति के विरुद्ध थाना खुर्जा नगर में एक महिला द्वारा शिकायत की गई कि उसने जुनैद नाम के व्यक्ति ने उसके साथ छेड़छाड़ किया, जिसके संबंध में थाने पर 354 और SC/ST का मुकदमा पंजीकृत किया गया। अभियुक्त जुनैद को जेल भेजा गया और उसके विरुद्ध चार्जशीट लगी। जेल से छूटने के बाद वो पुनः महिला के संपर्क में आता है और ये कहता है कि हमारे अपनी गलती के एहसास हो गया है। इस आधार पर महिला को बहला फुसला के झांसा दे करके फिर उसके करीब आता है। महिला का आरोप है कि इस तरह से उसने हमको बहलाया फुसला और मेरे साथ पुनः संबंध बनाए। इस आधार पर उसके ने पुनः शिकायत की है महिला ने और उसकी तहरीर पर संबंधित धाराओं में मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है और आगे की कार्रवाई।
वीडियो सामने आने के बाद पुलिस ने केस दर्ज कर लिया, जांच का वादा भी कर दिया, लेकिन कई सवाल हैं। आखिर सीएम योगी से अपील का वीडियो जारी करने से पहले पुलिस ने पीड़िता की रिपोर्ट क्यों नहीं दर्ज की? क्या पहले केस दर्ज करने लायक नहीं था? अगर पहले केस दर्ज करने लायक नहीं था तो वीडियो जारी होने के बाद केस कैसे दर्ज हो गया? क्या यूपी के थानों में शिकायत दर्ज करने से पहले सीएम योगी से अपील करना जरूरी है? Bureau report, ABP Ganga.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।